एवरीवन, knowledge library science में आपका स्वागत है। चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करो और हमें सपोर्ट करो। हमारा 1000 सब्सक्राइबर्स का एक टारगेट था, प्लीज़ उसे अचीव करने में हमारी मदद करो। तो हमने एक न्यू सीरीज़ लेके आए हैं ओल्ड प्रीवियस Question paper, वो भी ड्यू के, ठीक है। जैसे कि आप सब जानते हैं ड्यू का एग्ज़ाम आ चुका है, उसका नोटिफिकेशन आ चुका है। आप एनटीए के वेबसाइट में जाके ले सकते हैं, इस वेब इसको डाउनलोड कर सकते हैं। जैसा कि आप देख पा रहे हैं यहाँ पर library Attendant जो है वो 19 सितंबर को है और 25 सितंबर को सेमी प्रोफेशनल है। प्रोफेशनल जो है वो 27 को है और थर्टी को थर्टी सितंबर को library असिस्टेंट है। और जो सेमी प्रोफेशनल और library असिस्टेंट है ये जो है ये टू एग्ज़ाम्स होंगे इसमें, ठीक है। दो दो एग्ज़ाम होंगे, फर्स्ट एमसीक्यू और सेकंड जो है वो डिस्क्रिप्टिव। चलिए मैं आपको थोड़ा सा और इसके बारे में डिटेल में बता देती हूँ। वन फिफ्टी क्वेश्चंस आएंगे, ठीक है। जैसे कि ये Question paper आप देख पा रहे हैं, ये है 28 जनवरी 2018 का शहीद भगत सिंह इवनिंग कॉलेज का है। और ये का, आ, किस पोस्ट के लिए है? ये है library Attendant के लिए Question paper था, ठीक है। तो library Attendant में एक ही पेपर होता है, ठीक है। अपने माइंड में एकदम फिक्स कर लो कि library Attendant के लिए एक ही पेपर होता है जिसमें 150 क्वेश्चंस होते हैं आपके पास, ठीक है। 150 क्वेश्चंस में फिफ्टी क्वेश्चंस जो होते हैं वो Library Science के होते हैं और जो हंड्रेड क्वेश्चन होते हैं वो आपके अदर होते हैं, जिसमें ट्वेंटी फाइव, ट्वेंटी फाइव क्वेश्चंस को डिवाइड किया जाता है सेक्शंस में। 25 आपके क्वेश्चंस आएंगे रीजनिंग के, 25 आएंगे आपके मैथमेटिक्स के, 25 आएंगे आपके जीके के, 25 आएंगे आपके इंग्लिश या हिंदी के, ठीक है, जो भी आप चूज़ करोगे, ठीक है। और इसमें मार्क्स कितने होंगे? आपके मार्क्स होंगे 300, मतलब each question having a 2 marks, ठीक है। और कितने टाइम मिलेगा आपको? सिर्फ 2 घंटा मिलेगा और ये सारे पेपर में होगा, ठीक है। बट अब सेकंड पेपर की बात करते हैं। library Attendant में तो एक ही पेपर होगा, पर सेकंड पेपर जो कि सेमी प्रोफेशनल असिस्टेंट है या library असिस्टेंट है और library Attendant, library असिस्टेंट और प्रोफेशनल असिस्टेंट जो है, ठीक है, तो उनमें क्या होगा, जो डिस्क्रिप्टिव पेपर होगा वो कैसे होगा? 50 क्वेश्चंस आपको एमसीक्यू के ही मिलेंगे Library Science में, ठीक है। 50 क्वेश्चंस Library Science का ही होगा और एमसीक्यू होगा। 5 क्वेश्चंस आपके पास आएंगे डिस्क्रिप्टिव, जिसमें आपको डिस्क्रिप्टिव आंसर्स देना होगा, ठीक है। तो ये पूरा मिला के आपके जो मार्क्स होंगे वो अप्रॉक्सीमेटली 200 होंगे, ठीक है, 200 होंगे। 100 मार्क्स आपको इसमें होंगे कि ईच क्वेश्चन 2 मार्क्स, ठीक है। तो 500 ये जो होंगे, 5 क्वेश्चन जो होंगे, ईच क्वेश्चन ट्वेंटी मार्क्स के भी हो सकते हैं और 20 मार्क्स के भी हो सकते हैं और 10 मार्क्स के भी हो सकते हैं। मतलब ये 200 मार्क्स के भी हो सकते हैं या 150 मार्क्स के भी हो सकते हैं, ठीक है।
अगर ईच क्वेश्चन जो फाइव क्वेश्चन आपको मिलेगा वो अगर एक क्वेश्चन टेन मार्क्स का होगा तो आपके वन फिफ्टी क्वेश्चन हो जाएंगे, वन फिफ्टी मार्क्स के हो जाएंगे। और अगर आपका आ, क्या कहते हैं ईच क्वेश्चन ट्वेंटी मार्क्स का होगा तो टू हंड्रेड हो जाएंगे, ठीक है। तो इस तरीके से रिमेंबर कर लीजिए कि इस तरीके का पेपर आएगा आपका सेकंड, ठीक है। I hope आपको आ, समझ में आया होगा। मैं आपके लिए सेकंड पेपर का Question paper भी आपको सॉल्व करवा दूंगी इसी आ, इसी सीरीज़ में। ये है हमारी आ, क्या कहते हैं previous question paper series है, वो भी ड्यू के, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट कर देते हैं आज का सेशन फटाफट से। चलिए, तो पहला क्वेश्चन है हमारा C C F stands for common communication format. इसका जो राइट आंसर है वो ऑप्शन सी है, common communication format. Accession number means, accession number means unique number for a book inside a particular library, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, main use of shelf list. तो मेन यूज क्या होता है उसका? उसका होता है स्टॉक वेरिफिकेशन, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, library catalogue card are filled in specially design drawers called catalogue cabinet, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, information gatekeeper comes under dash source. तो इसका जो राइट आंसर है वो डॉक्यूमेंट्री है। uh, इसमें मैं एक और क्वेश्चन बता देती हूँ। एक और क्वेश्चन आता है टेक्नोलॉजिकल गेट कीपर। तो जो टेक्नोलॉजिकल गेट कीपर होते हैं वो आते हैं अंडर नॉन डॉक्यूमेंट्री सोर्स में, ठीक है। तो इस तरीके से अच्छे से याद रख लीजिएगा माइंड में, अगर आप इस तरह से पढ़ोगे तो आप भूलोगे नहीं। Sheets before and after tax of a book are called end papers, end papers कहते हैं, ठीक है। Which of the following leather being used as one of the binding material because of being the strongest leather? तो इसका जो राइट आंसर है वो है शीप स्किन। शीप स्किन की जो जो लेदर बनती है वो सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट मानी जाती है, ठीक है। नेक्स्ट देख लेते हैं, which of the following has prescribed certain standard for library binding. तो library बाइंडिंग के लिए कौन प्रिस्क्राइब करता है सर्टेन स्टैंडर्ड्स? तो वो है A L A, American library association. ये सारे क्वेश्चंस बहुत इंपॉर्टेंट है, आपको किसी चैनल पे नहीं मिलेगा, सिर्फ library, सिर्फ इन Knowledge Library Science में आपको ये Question paper हम लोग ही आपको अवेलेबल करवा रहे हैं, ठीक है। तो प्लीज़ चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, ठीक है। और इसी टाइप के ही क्वेश्चंस आएंगे आपके library Attendant में, जो फिफ्टी क्वेश्चंस होंगे Library Science के, ठीक है। All parts and pages of a volume are correctly sequenced in the first stage of binding process is known as. तो इसको क्या बोलते हैं? इसको कोलेजन बोलते हैं, ठीक है। नेक्स्ट देख लेते हैं, which of the following is the main objective of library binding of a library material. तो क्या है वो? वो ड्यूरेबिलिटी है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, the process of withdrawing outdated and seldom used books from the library is known as. तो ये आ, किस सेक्शन में आता है? ये आता है weeding out, right. Books misplaced on the shelves by readers are restored. This work is referred to as shelf rectification. Self rectification basically मैं थोड़ा सा एक ब्रीफ बता देती हूँ। सेल्फ रेक्टिफिकेशन में क्या होता है? सेल्फ रेक्टिफिकेशन ये होता है कि आप रैक्स में जाओगे, एक एक शेल्फ में जाओगे और चेक करोगे कि कोई जो बुक है उसको आ, किसी ने, मतलब कोई जो बुक है, जिस मान लो कोई सोशल साइंस की कोई बुक है, मतलब थ्री हंड्रेड के अंदर की कोई बुक्स है जो कि फाइव हंड्रेड में रखी गई है, मतलब फाइव हंड्रेड में उसको रख दिया गया है, तो वो मिसप्लेस हुई है, मतलब किसी बच्चे ने उसको जान पूछ के उसको उस सेक्शन में रखा गया है जिससे कि वो उसको इस्तेमाल ना कर सके, मतलब उसको किसी और रैक में रख, मतलब किसी और सेक्शन में रख दिया जिससे वो उसको इस्तेमाल ही ना कर सके, ठीक है। तो I hope आपको समझ में आया होगा, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है, book lost from the library are known through. कैसे पता चलता है? स्टॉक वेरिफिकेशन से पता चलता है। यहाँ पर ये गलत है, टिक कर रखा, ठीक है, ये नहीं है, आंसर है स्टॉक वेरिफिकेशन, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? Which of the following is an important record of books which show the position of any book on the shelves? तो वो कैसे पता चलता है? वो पता चलता है हमें शेल्फ लिस्ट से, ठीक है। Physical condition of the book should be property, uh, properly maintained. This is known as conservation. क्या है ये? कंजर्वेशन है, ठीक है, कंजर्वेशन है, कंजर्वेशन बोला जाता है इसको। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, while entering the library the personal belongings of a reader is kept in which of the following. तो इसका जो राइट आंसर है वो है प्रॉपर्टी काउंटर, ठीक है, option B property counter. Next question देखते हैं, getting book back from the user and releasing the borrower tickets is known as discharging. Discharging इसको एक और चीज बोलते हैं, मैं बता देती हूँ, रिटर्न रिटर्न आ गई, ठीक है, रिटर्न बोलते हैं और इसको चेक इन भी बोलते हैं, ठीक है। आप इस तरह से भी याद कर लीजिए कि चेक इन भी बोलते हैं, ठीक है, तो आपको दिक्कत नहीं होगी, ठीक है। तीन वर्ड्स हैं एक चीज़ को डिस्क्राइब करने के लिए, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। Which of the following, which one of the following is one of the record of circulation section. तो सर्कुलेशन सेक्शन का क्या यहाँ इसमें रिकॉर्ड है, तो वो है एक्सेशन रजिस्टर, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Precise preserved context indexing system was developed by Derek Aston. कब डेवलप्ड किया था इसने, मैं आपको ईयर बता देती हूँ, 1974, ठीक है। ये इस टाइम पे ये डेवलप्ड हुआ था बाय डेरेक एस्टन फॉर, अब यहाँ पर लिखा है for use in the which of the following, तो कौन ये इस्तेमाल करता है, तो बी एन बी करता है। बी एन बी क्या है, ब्रिटिश नेशनल बिब्लियोग्राफी। और ये कब स्टैब्लिश हुआ था, ये स्टैब्लिश हुआ था नाइन, 1950 में, ठीक है। और ठीक उसके नीचे 1957 में इंडियन नेशनल बिब्लियोग्राफी हुआ था, ठीक है। आई होप आपको ये समझ में आया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, which of the following function, which of the two functions are mainly performed by technical section. तो वो क्या क्या है, वो है कैटलॉगिंग और क्लासिफिकेशन, ठीक है। नेक्स्ट देख लेते हैं, IBM stands for, IBM stands for international business machine, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। Payment for the books purchased can be made only after accessioning. ये याद रखेंगे कि जो बुक्स की जो पेमेंट होती है वो पहले, वो एक्सेशनिंग से पहले नहीं दी जाती, मतलब पहले एक्सेशनिंग हो जाएगी उसकी, उसके बाद पेमेंट जाती है, ठीक है। मतलब यहाँ पर क्या होता है कि बुक्स पहले ही आ जाती है और पेमेंट बाद में होती है, राइट। बट ये क्या कहते हैं, जो जर्नल्स होते हैं, जो प्रिंटेड जर्नल्स होते हैं, उनका ऑपोजिट होता है, पेमेंट पहले हो जाती है और वो अपनी फ्रिक्वेंसी के अकॉर्डिंग आती है, ठीक है। तो ये आप याद रखेंगे। मतलब जैसे अगर कोई बाई मैनुअल है तो बाई बाई मंथली आएगी, ठीक है, और अगर कोई क्वार्टरली है तो वो क्वार्टरली आएगी। तो उसकी जो पेमेंट होती है एडवांस पेमेंट होती है जर्नल्स में, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है result obtain in computer is called. तो जो रिजल्ट होता है वो क्या बोला जाता है, मतलब जो रिजल्ट निकलता है कंप्यूटर का वो बोला जाता है आउटपुट, ठीक है।
In Encyclopedia Britannica which of the following act as an index to Micropedia? तो इसका जो राइट आंसर है वो माइक्रोपीडिया है, मैक्रोपीडिया का माइक्रोपीडिया, ठीक है। इस तरीके से आप इसे याद रख लीजिएगा। Which of the following is a legal document and can be used as a source of industrial information? तो वो है स्पेसिफिकेशन, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट है study trails are exclusively exclusive areas meant for which of the following? तो वो है रिसर्चर, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? Scrutiny of financial transaction is called, ये है ऑडिटिंग, एक और नाम है स्क्रूनिटी, ठीक है। आपने सुना होगा कि स्क्रूटनिंग हो रही है फॉर्म्स की, तो क्या हो रहा है उसकी मतलब जांच की जा रही है, मतलब जो मतलब फॉर्म्स में आ, कुछ गलत तो नहीं लिखा है, कुछ आ, ऐसा तो नहीं लिखा है जो कि ट्रस्ट करने के लायक नहीं है, ठीक है। रिजेक्शन जो होता है वो स्क्रूटनी के बाद रिजल्ट आता है कि कौन कौन से जो फॉर्म्स है एप्लीकेशन फॉर्म्स वो रिजेक्ट हुए हैं। मतलब मैंने आपको एक एग्जांपल दिया है एप्लीकेशन से, जैसे आपको ज़्यादा अच्छे से समझ में आए, तो इस टाइप का ही कुछ होता है स्क्रूटनिंग ऑफ फाइनेंशियल। तो जो ट्रांजेक्शन होती है अगर उसमें उन्हें कुछ डाउट होता है तो वो क्या कहते हैं स्क्रूटनी से निकलता है, या फिर उसे ऑडिटिंग भी बोल सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। In fund accounting which of the following which of the following funds can not be used for other purpose? तो कौन सा है जो अदर पर्पस में इस्तेमाल नहीं होता, वो है रिक्वेरिंग। रिक्वेरिंग बेसिकली क्या होता है, ये बुक्स के लिए होता है, मतलब जो भी library में बुक्स हो गया, जर्नल्स हो गया, जो ऐसे मटेरियल जो library के मटे मतलब कलेक्शंस बोलो, कुछ भी बोलो, उसके लिए इस्तेमाल होता है, चाहे वो फर्नीचर भी हो सकता है, ठीक है। तो मतलब कॉम्बो बता रही हूँ मैं एग्जाम्पल में, ये रिक्वेरिंग फंड होता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारा? नेक्स्ट क्वेश्चन है the library budget of a university is passed by the, तो इसका जो राइट आंसर है वो है एक्सक्लूसिव काउंसिल। एक्सक्लूसिव काउंसिल जो है वो यूनिवर्सिटी का जो बजट है वो पास करता है, ठीक है, एग्जीक्यूटिव काउंसिल। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। Which of the following budgeting does not take into account for the past sanction and needs fresh uh, justification of the money to be spent? तो इसका जो है वो ज़ीरो बेस्ड बजटिंग है, ठीक है, zero based budgeting, Z B B, आप इस तरीके से भी इसे याद रख सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है a budget which mainly covers items of current revenue and expenditure is called capital budget, ठीक है, capital budgeting. Principle of maximum aggregate benefit is concern with, तो जो प्रिंसिपल है Maximum aggregate benefits is concern with क्या, मतलब क्या कंसर्न होता है बेसिकली, तो वो होता है library सर्विस। Library सर्विस जो है वो हमेशा मोस्ट कंसर्न्ड होती है, ठीक है, कि library सर्विस जो है वो स्टॉप नहीं होनी चाहिए एनी कॉस्ट, ठीक है। अ, चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं, which, what is the Urkund. Urkund is a plagiarism check software, ठीक है। तो इसका मैं और भी बता देती हूँ, इसका जो अभी रिसेंटली नाम चेंज हुआ है, इसका नाम हो गया है ओरिजिनल, ठीक है, ओरिजिनल इसका नाम हो गया है। और, और भी, अ, बहुत सारे सॉफ्टवेयर्स हैं जो प्लेजरिज्म चेक करते हैं, तो उसका मैं नाम बता देती हूँ। एक है टर्न इट इन, ठीक है, वो भी यूज़ होता है। और एक है I T ऑथो, I T authorised, एक है, अ, तो मैंने आपको तीन आपको नाम बता दिया। उ-, एक तो उरकुंड जिसका नाम ओरिजिनल हो चुका है, I T authorise, और एक है टर्न, टर्न इट इन। इसके और भी सॉफ्टवेयर, और भी सॉफ्टवेयर्स हैं जो प्लेजरिज्म चेक करते हैं। आप नेट पे एक बार सर्च करोगे प्लेजरिज्म चेक सॉफ्टवेयर तो आपको और भी नाम याद हो जाएंगे, ठीक है। तो बेसिकली जो उरकुंड है और turn in, turn it in है वो ज़्यादा इस्तेमाल होता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, which of the following financial support is given to library. तो वो कैसे दे दिया जाता है, वो इंडोर्समेंट एंड रिक्योरिंग से, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, which is the full form of, uh, MOOCs. MOOCs क्या है, massive online, massive open online course. तो मूक्स का जो एग्जाम्पल है मैं वो आपको दे सकती हूँ, अ, स्वयं से। स्वयं जो है वो, अ, मूक्स का सबसे अच्छा एग्जाम्पल है, ठीक है। तो अब इसे याद रखना, जैसे आपको कभी कोई पूछे कि मूक्स, अ, क्या होता है और मूक्स का कोई एग्जाम्पल बताओ, तो आप स्वयं को बता सकते हो, ठीक है, क्योंकि स्वयं में फुल कोर्सेज अवेलेबल हैं, ठीक है, आप कर सकते हो। और बहुत सारे कुछ कोर्सेज अवेलेबल है, फ्री ऑफ कॉस्ट है, ठीक है, और वो सारा का सारा क्या है, ऑनलाइन है, ठीक है। अ, घर बैठे बैठे आप उन, अ, स्वयं के ऐप से उस कोर्स को कर सकते हो या फिर वेब, अ, उनकी वेबसाइट से जाके भी कर सकते हो, ठीक है। Cardex system is use to keep the record of, <clears throat> ये पीरियोडिकल के लिए इस्तेमाल होता था, ठीक है। PPBS relate to, PPBS क्या रिलेट करता है, ये करता है प्लानिंग programming budgeting system, ठीक है। ये आप, मैंने इसका आपको एब्रीविएशन से इसका फुल फॉर्म भी बता दिया, ठीक है, तो आप इसे याद रखना। Call number of a book means, तो कॉल नंबर क्या होता है? कॉल नंबर होता है, कॉल नंबर तीन चीज़ों का मिक्स होता है, बुक नंबर, क्लास नंबर और कलेक्शन नंबर। इन तीनों को अगर मिक्स करेंगे तो हमारा क्या होगा, हमारा कॉल नंबर बनता है, ठीक है। तो इसका जो राइट आंसर है वो है बोथ ए और बी, क्योंकि यहाँ पर कलेक्शन नंबर ऑप्शन में दिया नहीं गया है, बट मैं आपको फिर भी बता रही हूँ, जैसे कि आपके फ्यूचर के लिए आपको अगर इसकी ज़रूरत पड़े तो आपके लिए अच्छा हो। कॉल नंबर तीन नंबर का मिक्स होता है, बुक नंबर, क्लास नंबर और कलेक्शन नंबर, ठीक है, आप इसे याद रखना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, Calcutta public library was established during the nineteen century, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं, who suggested are not required in book selection. तो किसकी ज़रूरत नहीं होती? नॉन रीडर्स की, जो रीडर्स नहीं है उनकी ज़रूरत नहीं होती है, ठीक है, बुक सिलेक्शन में। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, मैश क्या है? मैश है एक थीजरस, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, how many digit are there in the I S S N. तो ये जो है वो है एट डिजिट, और आई एस एस एन जो है वो आ, क्या कहते हैं, जो जर्नल्स होते हैं उनको दिया जाता है, ये सीरियल को दिया जाता है, और वो कौन देता है? निस्केयर देता है। इनको इशू कौन करवाता है? निस्केयर इशू करवाता है सीरियल्स, जो सीरियल्स निकालते हैं, जो जर्नल्स निकालते हैं, ठीक है, एक एक जर्नल्स को वो ये नंबर असाइन करता है आई एस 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 एन, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, when was Proven charging system started? तो ये स्टार्ट हुआ था 1895 में। Post core related to is related to library administration, ठीक है। Which national agency is in India is responsible for assigning the I S B N? तो इसका जो राइट आंसर है वो है राजा राम मोहन राय लाइब्रेरी फाउंडेशन। तो मैंने आपको इसका फुल फॉर्म बता दिया, आर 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 एल एफ, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, the Dewey Decimal classification divided human knowledge into ten basic categories, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, identify the odd one from the following. तो इसका जो राइट आंसर है वो है Koha. प्लॉन इज अ, प्लॉन क्या है? प्लॉन है कंटेंट मैनेजमेंट सिस्टम, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, पी, पी क्या है? Is the e book reading device for Infibeam. Infibeam का आ, एक फॉर्मेट है, ई बुक है ये, जो कि ई इन्फीबीम में इस्तेमाल होता है, ठीक है।
और नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, which of the following is an example of micro blogging. Micro blogging क्या है? तो इसका जो राइट आंसर है वो है ट्विटर। ठीक है, तो इस तरीके से हमने 50 क्वेश्चंस किए इस Question paper में, ठीक है, जो कि शहीद राजगुरु, शहीद भगत सिंह इवनिंग कॉलेज का पेपर था, जो कि 28 जनवरी 2018 में लिया गया था। ठीक है, library Attendant का, उसका मैंने आपको library के जो 50 क्वेश्चंस आते हैं वो मैंने आपको कराए हैं। ठीक है, तो आई होप आपको समझ में आया होगा कि किस टाइप का क्वेश्चन आ सकता है ये ड्यू के एग्ज़ाम्स में। ठीक है, तो आप अपनी पढ़ाई और अपनी तैयारी अच्छे से कीजिए और होपफुली आपको सीट मिल जाए। ठीक है, तो प्लीज़ चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिए। हम बहुत जल्दी और भी ओल्ड Question paper लेके आएंगे ड्यू के। ठीक है, तो प्लीज़ चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करना। Thank you.